नमस्कार दोस्तों, अर्पणा ईटरी में आपका स्वागत है। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज हम बनाएँगे ग्रीन Mushroom Curry. उसके लिए आपको चाहिए 400 ग्राम mushroom, दो से तीन नींबू के पत्ते, दो हरी मिर्च, एक कप कटा हुआ धनिया, एक चम्मच चीनी, नमक स्वाद अनुसार, 200 सौ क्रीम, एक प्याज कटा हुआ और तेल। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले हम पेस्ट बनाएँगे। उसके लिए आप प्याज डालें मिक्सी में, हरी मिर्च, कटा हुआ हरा धनिया, चीनी, नमक स्वाद अनुसार। और क्रीम। इसको हम पीस लेंगे। हमारी पेस्ट अब रेडी है, ये देखिए। आप एक कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच तेल गरम करें, उसमें ये मिक्सचर डाल दें। अब इसमें नींबू के पत्ते डाल दें। इसको मिक्स करें अच्छे तरीके से। अब हम इसको मिक्सचर को थिक होने तक पकाएँगे। इसको ढक कर पकाएँ। आप देखें दोस्तों, इसका पानी भी सूख गया और मिक्सचर थोड़ा सा थिकनेस की ओर आ चुका है। तो अब हम इसमें mushroom डाल देंगे। अब इसको मिक्स करें अच्छे तरीके से। अब हम इसको ढक देंगे और mushroom पकने तक पकाएँगे। इसको पकाने में मुझे 12 से 15 मिनट लगे हैं मीडियम फ्लेम पे। ढक के इसको पकाना है आपने। आप देखें क्रीम ने अपना तेल छोड़ दिया है। देखें कितना अच्छा कलर आया है और mushroom भी पक चुके हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे अपनी सर्विंग बाउल में। आप देखें कितना अच्छा कलर आया है, बहुत ही अच्छी सब्जी बनी है। फ्रेंड्स, हमारा ग्रीन Mushroom Curry रेडी है। इस पे मैंने कटी हुई लाल मिर्च डाली है, आप चाहें तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। इसको आप, इस ग्रीन Mushroom Curry को आप रोटी, चावल, पराठा और ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं। ये बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत जल्दी बन जाती है और खाने में भी स्वादिष्ट लगती है। मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो इनको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए।
धन्यवाद दोस्तों, अगली बार फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक बनाते रहें, खाते रहें और खुश रहें।